एक बड़ी गंभीर बात सामने आई है। एक आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज़ का आदमी जो कानपुर का कमिश्नर रहा, उसने कानपुर में मेट्रो लाइन बनते समय साठ से अधिक हिंदुओं को मुसलमान बनाया। ये कह के फुसलाया कि तुम्हें, तुम्हारे नाम ज़मीन नहीं है, तुम तो ऐसे ही झोपड़ी बना के रह रहे हो, यहाँ से मेट्रो लाइन निकल रही है, मुसलमान बन जाओगे तो वक्फ बोर्ड से और इससे उससे मदद करा दूँगा। वो छोटे भाई का पजामा और बड़े भाई का कुर्ता, यानी एड़ी से ऊँचा उठंग पजामा और लंबा कुर्ता, एक ऐसा कुर्ता जिसमें अपने जैसे एक आदमी को साथ लेके पहने तो फिट आए, उसको पहन के उसके कई वीडियो, उसके भाषण उपलब्ध हैं, वायरल हो रहे हैं, जिसमें वो दीन समझा रहा है। इस पे कई लोग बहुत चकित हैं। चकित होने की कोई बात नहीं है, आश्चर्य की कोई बात नहीं है, सामान्य बात है। समझना चाहिए कि वो कहाँ से उठा है। कई लोगों का कहना है कि कश्मीर में ये रात दिन होता है, इस तरह का चल रहा है। ये बात भी ठीक होगी। इफ़तिखारूदीन का तो क्या रोना, दिल्ली में केजरूदीन तैयार हो गया, सारे काम उसके इसी तरह के हैं। ममता बानों इसी तरह का काम कर रही हैं, और भी कई सारे राजनीतिज्ञ ये सब करते हैं। कारण उन्नीस सौ सैंतालीस में 15 अगस्त को, बल्कि 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पूज्य मातृभूमि का विभाजन हुआ। किसने किया? मुसलमान नेतृत्व ने, इस्लामियों ने चाहा कि हम साथ नहीं रह सकते, हम साथ रहेंगे तो यहाँ जनतंत्र है, हिंदू हावी हो जाएँगे, हम इनके साथ नहीं रहेंगे, हमको अलग कर दिया जाए। अलग कर दिए गए। विभाजन के बावजूद ऐसा कैसे हुआ?
कि भारत में राजनीति की पूरी दिशा इस्लामियों के हाथ में चली गई। आज मैं आ रहा था तो गाड़ी में एक एफएम बज रहा था, कोई पुरानी शाहजहां पिक्चर का गाना था, उसमें कोई आर्तनाद कर रहा है कि तुम कहाँ हो, तुम्हारी हमें ज़रूरत है। फिफ्टीज में पिक्चर आई होगी, सैंतालीस में विभाजन हुआ, दस साल के अंदर शाहजहां को पुकारने वाली मानसिकता की पिक्चर बन गई। चालीस, तीस से चालीस लाख लोग विभाजन में मारे गए, करोड़ों विस्थापित हुए, राष्ट्र का बड़ा हिस्सा बर्बाद हुआ, देश टुकड़े कर दिया गया। उसके बावजूद बंबई की फ़िल्म लाइन में शाहजहां के लिए छाती कूट कूट के कोई आर्तनाद कर रहा है कि शाहजहां तुम कहाँ हो, जहांगीरी घंटा कहाँ है, इंसाफ ऐसा कैसे हो गया? ऐसा कैसे संभव है कि रजिया सुल्तान और मुगल आजम और इस तरह की फ़िल्में जो इस्लामी चिंतन को भारती हैं वो बन रही थी, क्यों? जो बना रहे थे उनका समझ में आता है, देखने वाले कौन थे? राष्ट्र को इसकी समझ क्यों नहीं थी? क्योंकि राष्ट्र में ये समझ विकसित की ही नहीं गई। उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन के बाद गांधी और गांधी के बगल बच्चे, उनके चेले चांटी, उन लोगों ने इतने लंबे समय तक हिंदुओं के साथ जो दुर्व्यवहार किया, उससे उनको डर था कि विभाजन के बाद हिंदू बिलबिला के उनके खिलाफ हो जाएँगे। गांधी के पाप बोल रहे थे, इसलिए इस्लामियों को इस देश में रखने की योजना बनाई गई कि इसे बैलेंस करने के लिए एक इस्लामी ताकत होगी। अच्छा, इस्लामी सब जाके राजी भी नहीं थे, धरती उठा के सर पे ले जाएँगे, क्या करेंगे? तो ये भी एक कठिनाई थी। तो इसके लिए इस राष्ट्र का जो मूल स्वरूप है उसे विकसित नहीं होने दिया गया। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि इजराइल में हिमलर के नाम, हिटलर के नाम पर कोई रोड हो?
राष्ट्र पर आक्रमण करने वाले लोगों के नाम पर स्मारक हैं। बाबर तो पहला आक्रमणकारी था। चलिए, बाद के लोग तो हिंदू लड़कियों से शादी की, उन्होंने हिंदू लड़कियों का अपहरण करके और उनके साथ संतान उत्पत्ति की, वो अपने साथ लड़कियाँ नहीं लाए थे। बाबर तो हिंदुस्तान में पहला आक्रमणकारी था। बाबर रोड है कि नहीं? किसी देश में संभव है कि उस पर आक्रमण करने वाले लोगों के नाम पर स्मारक हों? मगर ऐसा है। Akbar road, Babur road, Shahjahan road, Humayun road, इन दुष्टों के भारत में नाम क्यों होने चाहिए? ये मूलतः राष्ट्र की स्थिति स्पष्ट न हो, राष्ट्र चूचू का मुरब्बा बना रहे, उसका कार्य था। जब आप राष्ट्र को परिभाषित ही नहीं करते तो फिर जो हमलावर हैं, जो अपने आप को उस आक्रमण के कारण से ग्लोरीफाई करते हैं, अपने आप को महिमा मंडित करते हैं, उनके बगल बच्चे, उनकी परंपरा के लोग तो स्वयं को गौरवान्वित अनुभव करेंगे ही। इफ़तिखारूदीन ऐसा क्या कर रहा है? भारत में मदरसे पहली बार बाबर लेकर आया था। उसको आवश्यकता थी यहाँ पर पैर जमाने के लिए लोगों की, अपने चिंतन की। मुगलों ने भारत में कैसे भयानक नरसंहार किए हैं। भारत पर जो इस्लामी आक्रमण है 712 ईस्वी से लेकर अब तक ये आक्रमण बंद नहीं हुआ है, गजवा हिंद चल रहा है। इन 1300 वर्षों में भारत की आबादी इतनी बुरी तरह से मारी गई कि इसको अपनी स्वाभाविक स्थिति में आने में 400 वर्ष लगे। सरों को काट के उनके पिरामिड बनाना बाबर का शगल था, अकबर का शगल था। भारत में ऐसे मूर्ख और वाहियत लोग हैं जो कहते हैं कि फलाने नवाब ने, फलाने सुल्तान ने भूमि का बंदोबस्त ऐसा किया। भूमि का, भारत की भूमि के बंदोबस्त करने वाला सुल्तान होता कौन है? उसके बाप का राज है यहाँ। मगर हुआ यह कि उसके बाप का ही राज था और वो बाप के राज वाली मानसिकता चूँकि पराजित नहीं की गई, उस पर प्रहार नहीं हुए, इसी कारण से ये स्थिति है कि इफ़तिखारूदीन कानपुर का कमिश्नर लोगों को कन्वर्ट करने में लगा है।
एक रैकेट पकड़ा गया है पूरा, जिसने ये माना जाता है कि ये कहा गया है कि पाँच लाख लोग धर्मांतरित कर दिए। मुझे लगता है ये समय अब आ गया है ये बात पूछने का। किसी हिंदू के धर्मांतरित होने का मतलब क्या है? सड़क के किनारे कहीं कुछ चार ईंट रख ली, एक पत्थर रख दिया, सिंदूर लगा दिया, एक लाल रंग का कपड़ा टांग दिया, एक मंदिर बन गया। कुछ भी स्वीकार है जिस समाज को, उस समाज को निजामुद्दीन में क्या दिक्कत है? वो अजमेर शरीफ भी कपड़ा सर पे रख के क्यों नहीं जाएगा? जो एक पेड़ में ग्रोथ हो जाती है, उस पर सिंदूर लगाकर एक कपड़ा बाँध देने से वहाँ पर पूजा शुरू कर देता है, जिसके लिए करणीय और अकरणीय डूज और डोंट्स है ही नहीं क्लियर, वो कुछ भी करेगा। किसी भी व्यक्ति को अगर ये कह दिया जाए कि तुम परेशान हो, ऐसा करो कि वो नहर है ना, उसमें दो नारियल मंगल के दिन फेंक देना, चढ़ा देना, अर्पित कर देना, कुछ भी नाम प्रयोग किया हो। वो ये पूछेगा ही नहीं कि मैं नारियल चढ़ाऊँगा, किसको चढ़ेगा, वहाँ कौन है जो इसकी चिंता करेगा, नदी में फेंकने से क्या होगा। हमने अपने डूज और डोंट्स क्लियर ही नहीं रखे तो शेप नहीं बनती। जब करणीय और अकरणीय तय नहीं है तो हम कुछ भी कर सकते हैं या कुछ भी नहीं कर सकते। तो ये स्वतंत्रता है हमें कि हमारी कोई शक्ल नहीं बनती। उनके सामने वो वर्ग है जो भारत में आता है तो मदरसे लाता है, एक विशेष चिंतन सिखाता है, कुफ्र और ईमान पढ़ाता है। उसी कुफ्र ईमान का हिस्सा ये एक शख्स है जिसके बारे में अब हम लोग चिंतित हैं, मगर ये तो सदियों से हो रहा है। राष्ट्रपति भवन में बैठा हुआ व्यक्ति, गवर्नर हाउस में बैठा हुआ व्यक्ति, आपको ध्यान होगा भोपाल के एक साहब थे जो उत्तराखंड के राज्यपाल बने, फिर उनको कुछ समय उत्तर प्रदेश का भी राज्यपाल बना दिया गया, दोनों का संभाल लिया। उनसे एक बात मंसूब की जाती है, उनसे एक बात जोड़ी जाती है। उन्होंने कहा कि मैं तो गंगा जल पीता हूँ, मेरे पूर्वज राजपूत थे। इस किस्म की बातें उनके नाम से सोशल मीडिया पे चलाई जाती है। मगर सच क्या है?
रामपुर में बनी हुई यूनिवर्सिटी आज़म खान ने जो बनाई, जिसके नियमों में तय किया कि वो आजीवन उसके कुलपति रहेंगे। उनके बाबा का राज हो गया वहाँ। उसको स्वीकारा नहीं जा रहा था। उसकी स्वीकृति गवर्नर को देनी थी। ये मौलाना वहाँ के गवर्नर बने और उत्तर प्रदेश का गवर्नर बनते ही सबसे पहला जो उन्होंने प्रमुख काम करा, वो ये था कि इस यूनिवर्सिटी की स्वीकृति दी। एक हरामुद्दीन थोड़ी है, भरे पड़े हैं, क्योंकि कुफ्र और ईमान का चिंतन इस पर कभी प्रश्न चिन्ह नहीं लगाए गए। ये चिंतन इस समस्या की जड़ है। जब तक ये क्लियर नहीं होगा और इसे क्लियर करने के साथ साथ आप अपने डूज और डोंट्स तय नहीं करेंगे। हमारे डूज और डोंट्स क्या हैं? हमारा मूल क्या है? वेद। वेद से हम निसृत हुए हैं। इसमें काल के क्रम में बहुत कुछ ऐसा जुड़ा है जो वेद से विपरीत है। वेद की परंपरा जिसको नहीं मानती। तो आपको तय तो करना पड़ेगा। एक तरफ़ एक ठोस शक्ति है, उसके सामने बिल्कुल मुलायम मट्टी गीली काम करेगी क्या? ठोस शेप लेनी पड़ेगी। ये जो धारणा है, एक बड़ा जोरदार सा गीत है, अनेकता में एकता हिंदू की विशेषता ना, अनेकता में एकता हिंदू की विशेषता नहीं, हिंदू का कोड़ है। ये ठीक नहीं है, कठोर लगेगा कई लोगों को, मगर सच यही है कि अनेक होने का परिणाम अफ़गानिस्तान है, अपने होने का परिणाम पाकिस्तान है, अनेक होने का परिणाम बांग्लादेश है। इंडोनेशिया, मलेशिया, इस पूरे क्षेत्र में चले जाइए, वहाँ कैसे इस्लाम बढ़ गया, कैसे मैं कम हो गया, इस्लाम को छोड़िए, मैं कम कैसे हो गए, हम कैसे निपट गए, उसका कारण इस पर विचार करना पड़ेगा। और विचार करेंगे तो आप पाएँगे कि इसका कारण यही है कि कुछ भी चल गया, हमने चिंतन को तिलांजलि दे दी, इस बात की चिंता ही नहीं की कि क्या गलत है और क्या सही है, कुछ भी चल जाएगा हमारे लिए। हमारे पास पंद्रह वर्ष नहीं है आक्रामक होने में, तेजस्वी बनने में, बचाव का तो कोई रास्ता ही नहीं है।
इसके लिए इस चिंतन की जो आक्रामक है हम पर, उसकी कमियों को जानना, उसको पूरी तरह से उसका अध्ययन करना और उसका मूल आधार मैं तो बार बार कहता हूँ कि अंडरस्टैंडिंग मोहम्मद अली सीना साहब की किताब है, इसको डाउनलोड कीजिए। ये निशुल्क अनेक भाषाओं में, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, अरबी सब में उपलब्ध है। पढ़िए और फिर प्रश्न कीजिए। जो आपको समझाते हैं कि इस्लाम का मतलब तो शांति है तो उन शांति दूतों से कहिए कि ये तो ऐसा है। इसके तथ्य मैं लगातार उपलब्ध कराता हूँ, आज नहीं उपलब्ध करा रहा। स्वयं पढ़िए और अनुभव कीजिए। मगर अगर आप तेजस्वी नहीं बनेंगे तो वो तो साठ लोग क्या, वो छह हज़ार क्या, छह लाख क्या, ये करेंगे, वो इसी काम में लगे हैं। कमिश्नर नहीं, वो एक सामान्य व्यक्ति, भीख मांगने वाला, वो भी दीन की दावत देता है कि अल्लाह के दीन में आ जाओ, नमाज़ पढ़वाऊँगा साथ। अब नमाज़ पढ़ के क्या होगा? अल्लाह है भी। ये सब सवाल पूछने की आपकी मजाल नहीं, आप इग्नोर करते हैं, क्योंकि आप हर चीज़ को पहले स्वीकार करते हैं। आप चिंता करें इस बात की और इस बात की जानकारी देना ठीक होगा। हज़ारों की तादाद में मुसलमान आर्य समाजी बने। बड़े बड़े आर्य समाजी विद्वान मूलतः इस्लामी थे। महेंद्र पाल आर्य की बात नहीं करूँ, बहुत बड़े बड़े विद्वान। कोई दो आर्य समाजी बता दे जो मुसलमान बन गए हो, क्यों नहीं बने? क्योंकि ठोस शक्ल है। पानी को किसी बर्तन में डालेंगे तो उसकी शक्ल ले लेगा। पत्थर को डालेंगे तो कैसे ले लेगा? सॉलिड होना बहुत आवश्यक है। इसके लिए दोनों का अध्ययन कीजिए, इसके बिना काम नहीं होने वाला। बहुत ज़रूरी चीज़ है, ये बहुत गंभीर समस्या है। कश्मीर भारत के, बल्कि भारत में हज़ारों जगह कश्मीर बन रहे हैं। इसको सहा नहीं जा सकता। मगर इसको न सहने के लिए पहली शर्त है कि आप ये कौन सा चिंतन है जो ये कर रहा है उसे समझें। जब तक उसे समझेंगे नहीं, शत्रुबोध नहीं होगा, सही और गलत की परिभाषा हमारी साफ़ नहीं होगी, बात नहीं बनने वाली। केवल इतनी बात करने के लिए आज आपसे संबोधित हुआ था।